एक अंदेखा फोटोशूट जिसमें प्रेग्नेंट महिला ने ली मधुमक्खियों के साथ सिल्पी मशूर वेग्यानिक अलबर्ट आइंस्टीन के एक बार कहा था कि जिस दिन धर्ती से सारी मधुमक्खियां गायब हो जाएंगी उसके ठीक चार वर्ष तक ही इंसान जीवित रह पाएंगे कुछ ऐसा ही संदेश देने के लिए इस महिला ने अनोथा पोटोशूट करवाया जानकारी के मताबिक इस मैटरनिटी पोटोशूट के दोरान महिला के बेबी बंप पर करीब 20,000 मधुमक्खियां बैठी रही महिला को तीन बार बंक भी लगा लेकिन उन्होंने फोटोग्राफर को निराश नहीं किया जेली मेल को दिये इंटर्व्यू में महिला ने बताया कि उनके कई दोस्तों और रिष्टेदारों ने पूछा कि कहीं मधुमक्खियों के कारण उनके होने वाले बच्चे को कोई नकसान तो नहीं हुआ इस महिला का नाम एमिली मिूलर है और यह अमेरिका की रहने वाली है मधुमक्खियों से उनका नाता केवज फोटोशूट का ही नहीं बलकि रोजी रोटी कभी है मदुमक्खियों का छत्ता हटाना उनका पेशा है इसलिए उन्हें पता है इन जीव के साथ कैसे पेशा आना है एमिली ने बताया कि मदुमक्खियां वे नमरू होती है जब तक उन्हें छेडा न जाए वे किसी को हानी नहीं पोहन चाती है यही संदेश देने के लिए उन्होंने फोटो शूट करवाया हाला कि यह प्री प्लांड नहीं था इसका आइडिया उन्हें तब आया जब उन्हें एक क्लाइंट का कॉल आया एमिली ने बताया कि फोटो शूट से पहले मदुमक्खियों को जीनी खिलाई गई थी जिसके कारण काम आराम से पूरा हो गया